ज्यादा तर देखा जाता है कि महिलाओं एवं पूरुसों में बाले अवस्था के बाद जब किसोर अवस्था लगती है तो उस अवस्था तुप्हानी अवस्था में पूरुस एवं महिलाओं के चेहरे में दाना निकलना चालो हो जाता है जिसको हम विवहारी भासा में मुहासे काते हैं देखा जाया तो उस मुहासों से किसोरों की दुख भरी जिन्दगी हो जाती है क्योंकि उसी समय ओकी सोर, ओकी सोरियां अपने आपको चाहते हैं कि हम अधिक सधिक सुन्दर लगें लेकिन यह पूरा फेस बरबात कर देता है, पूरा चेहरा खुचहा बना देता है, बड़े-बड़े दाने निकल जाते हैं, काले पड़ जाते हैं, चेहरे में दाग हो जा यह दाक आजीवन चलता है और इसमें एलोपयत की मेडिसीन काम नहीं करती जिसको अंग्रेजी दवा बोलते हैं तो आईयो मित्रों एक ऐसे आउसदी का चर्चा करेंगे जिकर करेंगे जिसके मात्र प्रियोग से बिना पैसे के मुहासेस को हम लोग खुला चैलेंज देते है कि जड़ से इसको समाप्त कर देंगे जड़ से साफ कर देंगे तो जिसका नाम है लेमन यानि हिंदी में इसे नेबू कहते हैं नेबू सभी को घरम में पेड़ा है हर सहर में है हर गलियों में है सभी लोग जानते हैं जैसा कि मार्केट में नेबू गरमियों में लोग इसक का रस सर्वद में पीते हैं हर जगा मिलता है लेकिन आपको कैसे प्रियोग करना है और महां से कैसे बारे मुझें बताना चाहते हैं तो मित्रों नीवू का फल लेना है ऐसा फल जो पका नहों लेकिन परिपक को हो गया हो और उसकी ऊपर का जो परत है जो छिलका है वो हरा हो और सास उतरा हो ऐसे हरे नीबू को लेना है आपको अब इस नीबू के छिलके को उतार लेना है ध्यान रहे रस का कदाप नहीं प्रियोग करना है नहीं चेहरे में जलन होगी और कालापन हो जाएगा और इस छिलके को आपको खल वट्टे में या सिल वट्टा पर जहां पर नमक और मिर्चा की पिसाई न होती हो साफ सुथरे जगहों में इसकी पिसाई कर लेजिए अखो महीन पिसाई करिए और पिसाई करने के बाद इसको गुलाब जल में मिलाईए हलका सा ढीला करिए और फेसवास से चहरा धोईए और धोने के बाद इसको जो आपका नीबु के छिलके का जो चटनी बनी है और इसमें गुलाब जल मिलाकर आप अपने पूरे चहरे में लेव कर लिजिए और लेव करने के बाद आप इसे अपने फेस पर कम से कम आधा घंटा पड़े रहने दीजिए यह पूरा सूख जाएगा और आधे घंटे के बाद पानी से मुह धोल लिजिए और इसमें कदाब फेसवास और साबून नहीं लगाना है यह क्रिया एक हपते तक करिए धीरे धीरे आपके मुहां से सूखने चालू हो जाएगे और धीरे धीरे चहरा साफ होना चालू हो जाएगा जो दाग है वो भी हट जाएगे अब किसी पतार का कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा धन्यवाद मित्रों अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइफ करें सेयर करें